सीधे सीधे इस वीडियो में बात करूंगा दो ऐसे कंटेस्टेंट के बारे में जिनको टारगेट किया जा रहा है वीकेंड के वॉर पे। एक BiggBoss 13 का ASIMRIAZ, दूसरे BiggBoss 14 की रुबीना। अब यहाँ पे फैंस हमेशा इंटरनेट पे बने रहते हैं और जितनी भी इंटरनेट पे न्यूज़ चलती है मैं आपको बताता रहता हूँ। यहाँ पे अभी आज का जो एपिसोड देखा लोगों ने तो यहाँ पे लोग फिर से गुस्सा हो गए। अभिनव को और रुबीना को इस बात को लेकर के कहीं ना कहीं टारगेट किया गया कि भाई आप एक दूसरे के लिए गेम खेलते हैं, आप इसको बचाते हैं या आपको बचाती है और आप दोनों इसी तरह से गेम खेल रहे हैं। और पति पत्नी के बीच उनके बीच रिश्ते को लेकर भी काफ़ी बातें कही गई। देखिए पति पत्नियाँ तो एक दूसरे के लिए ही गेम खेलेंगे। अब अभिनव RAHUL के लिए और जैस्मिन एजाज़ के लिए या फिर आप कह सकते हैं रुबीना एजाज़ के लिए तो नहीं खेलेगी। जिस तरह से अली गोनी खेल रहे हैं जास्मिन के लिए, उसी तरह जैस्मिन खेल रही है अली गोनी के लिए, उनको कुछ नहीं कहते। तो यही फैंस की नाराज़गी थी। तो उन्होंने यहाँ भी लिखा कि आसिम को जो है टारगेट किया जाता था, उन्हें जो है कहीं ना कहीं वो फ्रस्ट्रेट करने की कोशिश की जाती थी, रुबीना को तो 20% भी नहीं की जा रही है। फिर वो लिखते हैं कि टॉर्चर किया जा रहा है और जो है फालतू में इतने पॉपुलर होने के बावजूद भी, गेम को इतना अच्छा कंटेंट देने के बावजूद भी वीकेंड के वार पे आप इन्हें टॉर्चर कर रहे हैं। और अगर कंपेयर करें ASIMRIAZ से तो ASIMRIAZ तो बहुत ज़्यादा टॉर्चर हुए थे, उसी तरह से जो है रुबीना भी टॉर्चर हो रही है। कुछ कह रहे हैं कि रुबीना ज़्यादा टॉर्चर हो रही है, कुछ कह रहे हैं कि आसिम ज़्यादा टॉर्चर हो रही है। लेकिन यहाँ पे अगर बात करें तो लोगों का यही कहना है कि टॉर्चर ज़रूर किया जा रहा है। जी हाँ दोस्तों, लोग कह रहे हैं कि आप जो है वीकेंड के वार पे जो है रुबीना को टॉर्चर कर रहे हैं, पूरा हफ्ता भर उनसे कंटेंट लेते हैं, टीआरपी लेते हैं और फिर वीकेंड के वार पे जो है आप उन्हें टॉर्चर कर रहे हैं। जिस तरह से BiggBoss 13 में आपने ASIMRIAZ को किया था, फिर आसिम फ़ैन आर्मी जो है एकदम वायरल हो गई थी और शो बहुत बड़ा हिट हो गया था। उसी तरह से इस शो में भी ये करवाना चाह रहे हैं RUBINADILAIK के फैंस से कि वो भी गुस्सा हो जाए, वो भी जो है शो के बारे में कहें, वीडियोस बनाएं, शो को बहुत पॉपुलर कर दें इस तरह से। लेकिन अभी तक इन्हें नहीं पता जो टी आर पी आ रही है वो भी इसी की वजह से। इंटरनेट पे ये दोनों वायरल हो रहे हैं। वैसे आपको क्या लगता है कि किसे ज़्यादा टॉर्चर किया जा रहा था, पिछले सीज़न में आसिम को या फिर इस सीज़न में RUBINADILAIK को? सब्सक्राइब करें LATEST UPDATE जानने के लिए। धन्यवाद।